हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, भारतीय रेलवे में कंप्यूटराइज्ड टिकट बुकिंग की शुरुआत 20 फरवरी 1986 को की गई थी। वहीं अगर हम बात करें आईआरसीटीसी की, तो आईआरसीटीसी से ऑनलाइन टिकट बुकिंग की शुरुआत जो है 3 अगस्त सन 2000 में की गई थी। वैसे इससे पहले की जो रेलवे में टिकट बुकिंग होती थी वो पूरी तरह से मैनुअली की जाती थी और ये एक लंबी कहानी है, इसके बारे में हम फिर कभी आराम से डिटेल में बात करेंगे किसी अलग वीडियो में। वैसे बात करें आज की, तो आज के समय में काफ़ी रेलवे टिकट जो है वो ऑनलाइन बुक किए जाते हैं और इसका आंकड़ा जो है वो करीब 70% के आसपास है। 70% के आसपास जो लोग हैं वो ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं इंडियन रेलवे में। वहीं जो बाकी के बचे 30% लोग वो रेलवे के टिकट बुकिंग काउंटर से अपना टिकट बुक करते हैं। तो दोस्तों, जब इतने ज़्यादा लोग ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं तो उनको कहीं ना कहीं से थोड़ा सा प्रॉब्लम भी ज़रूर से होती होगी। अब बात करते हैं हम ऑनलाइन टिकट की, तो दोस्तों आपके साथ कभी ना कभी ऐसा ज़रूर से हो, हुआ होगा कि आपने ऑनलाइन टिकट बुकिंग किया है और जिस दिन आपकी यात्रा है, जिस दिन आपको जर्नी करना है, उस दिन आप जब स्टेशन पर पहुंचते हैं तो आपको पता चलता है कि आपने जो अपना टिकट है वो तो प्रिंट ही नहीं कराया है। तो ऐसे में अब सवाल उठता है कि अगर टिकट ऑनलाइन हो और वो भी प्रिंट ना हुआ हो तो क्या उसकी फ़ोटो जो है मोबाइल में दिखाकर या फिर मोबाइल में उसका एसएमएस वगैरह दिखाकर यात्रा कर सकते हैं ट्रेन में या फिर नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो जो है इसी टॉपिक पर होने वाला है कि आप अपना जो ट्रेन टिकट होता है वो मोबाइल में दिखाकर या फिर उसका एसएमएस वगैरह दिखाकर ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। और ये मैं दोनों कंडीशनों में बताने वाला हूँ, चाहे आपने टिकट ऑनलाइन बुक किया हो या फिर रेलवे के टिकट बुकिंग काउंटर से बुक किया हो। तो दोस्तों, वीडियो की जानकारी बहुत छोटी सी ज़रूर से है, पर ये जानकारी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है और ख़ासकर उन लोगों के लिए ज़रूर से होने वाली है जिसको इनके बारे में नहीं पता है। हेलो दोस्तों, मैं हूं Rahul और आप देख रहे हैं RAIL JOURNEY WITH RAHUL। दोस्तों, रेलवे में टिकट बुकिंग का जो प्रोसेस होता है वो दो तरीके से होता है। पहला होता है ऑनलाइन टिकट और दूसरा होता है रेलवे के टिकट बुकिंग काउंटर से बुक किया गया टिकट। जो पहला ऑनलाइन टिकट होता है, अब उसमें चाहे आप खुद से टिकट बुक करें या फिर किसी एजेंट से बुक कराएं, दोनों ही मामलों में वो ऑनलाइन टिकट ही माना जाएगा। तो सबसे पहले हम ऑनलाइन टिकट की ही बात कर लेते हैं। दोस्तों, अगर आपने टिकट ऑनलाइन बुक किया है और आपका टिकट जो है प्रिंट नहीं हुआ है, आपके मोबाइल में है, चाहे वो पीडीएफ फाइल में हो या फिर फ़ोटो कॉपी में हो या फिर जो है उसकी फ़ोटो वगैरह हो आपके पास हो या फिर एसएमएस वगैरह हो, इन सभी चीज़ों को आप दिखाकर ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं अगर आपने टिकट ऑनलाइन बुक किया है तो। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपने ऑनलाइन टिकट बुकिंग किया है और वो टिकट आपका स्लीपर क्लास का, थर्ड एसी, सेकंड एसी या फिर फर्स्ट एसी का है, तो ये, ये नियम जो है इस कंडीशन में लागू होता है। अगर आपने टिकट ऑनलाइन बुक किया है और वो टिकट आपका सेकंड क्लास का है, मतलब कि आपका टिकट जो है वो ऑनलाइन बुक है और वो जनरल क्लास का है, तब आपको उस जगह पर उस टिकट को प्रिंट कराना पड़ेगा, क्योंकि वो जो टिकट होता है उसकी, उसमें कोई सीट संख्या वगैरह नहीं होती है और उसको आपको प्रिंट कराकर ही यात्रा करना चाहिए।
जो आरक्षण वाले कोच होते हैं उनका अगर आपने टिकट बुक किया है तो उसमें सीट नंबर वगैरह होती है, तो फोटो वगैरह दिखाकर आप यात्रा कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं रेलवे के स्टेशन द्वारा जो टिकट बुक होता है उसके बारे में। दोस्तों, अगर आपने टिकट स्टेशन से लिया है तब उसकी आप फ़ोटो दिखाकर या फिर फ़ोटो कॉपी कराकर या फिर उसका जो एसएमएस वगैरह किसी तरह से दिखाकर इस तरह से आप यात्रा नहीं कर सकते हैं, ये पूरी तरह से इनवैलिड माना जाएगा। अगर आपने टिकट स्टेशन से लिया है तो उसकी ओरिजिनल कॉपी के साथ ही आप या ट्रेन में यात्रा कर सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों है, तो दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि रेलवे के अंदर एक, एक कैंसिलेशन का रूल है कि अगर आपने टिकट जो है स्टेशन से लिया है तो ट्रेन के डिपार्चर के ठीक आधे घंटे बाद तक आप उसको कैंसिल करा सकते हैं और इसी नियम का दुरुपयोग ना हो, इसका कोई नाजायज़ फ़ायदा ना उठाए, इसीलिए इस रूल को बनाया गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये चीज़ें आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई होंगी कि आप मोबाइल में जो है अपना टिकट की फ़ोटो या फिर एसएमएस वगैरह दिखाकर यात्रा कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। दोस्तों अभी भी अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो मुझे कमेंट करके आप नीचे पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर से दूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे जल्दी एक ऐसे ही नए वीडियो में ऐसी ही नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद and God bless you all.